Astroyogi, पहला एस्ट्रोलॉजर कंसल्टेशन सिर्फ और सिर्फ एक रुपए में। अभी डाउनलोड करें। ओम सूर्य देवाय नमो नमः। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Astroyogi के हिंदी यूट्यूब चैनल में। बिजनेस में कितना होगा प्रॉफिट, हेल्थ के लिए कैसा होगा आज का दिन, क्या मिलेगी आपको अपनी मनचाही नौकरी या होगी आपकी अपनी पार्टनर से मुलाकात। ऐसे हर सवाल के जवाब पाने के लिए अभी डाउनलोड करें Astroyogi ऐप और पाएं सिर्फ एक रुपए में अपनी पहली कंसल्टेशन, वो भी हंड्रेड परसेंट प्रिवेसी के साथ। अब जानते हैं दस जुलाई दो हज़ार बाईस दिन रविवार का आज का पंचांग। शक संवत उन्नीस सौ चवालीस है। हिंदू पंचांग के अनुसार मास आषाढ़ है, पक्ष शुक्ल पक्ष और ऋतु वर्षा ऋतु है। आज एकादशी तिथि दोपहर दो बजकर तेरह मिनट तक रहेगी। इसके बाद द्वादशी तिथि लग जाएगी। नक्षत्र आज विशाखा नक्षत्र है जो सुबह नौ बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। इसके बाद अनुराधा नक्षत्र लग जाएगा। आज का बनने वाला योग शुभ योग है जो रात बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद शुक्ल योग लग जाएगा। आज चंद्रमा वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे। इस समय सूर्य मिथुन राशि में गोचर कर रहे हैं। अगर सूर्योदय की बात करें, सूर्योदय आज पांच बजकर इकतीस मिनट पर होगा। सूर्यास्त शाम सात बजकर बाईस मिनट पर होगा। चंद्रोदय दोपहर तीन बजकर बावन मिनट पर होगा। चलिए इसके बाद जान लेते हैं आज के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो आज अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। और अब बात कर लेते हैं राहु काल की, जिस समय किसी भी शुभ कार्य को करना वर्जित माना गया है। और आज राहु काल शाम पांच बजकर अड़तीस मिनट से शुरू होकर शाम सात बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। आज देवशयनी एकादशी भी है। मेष राशि के जातकों को मिलेगी बिजनेस में सक्सेस। वृश्चिक राशि वाले कर सकते हैं विदेश में इन्वेस्टमेंट। मेष राशि, आप खुद अपने विचारों और निर्णयों के बारे में एक बार फिर सोचें। खुद को बेहतर तरीके से जानने के लिए अपने लिए टाइम निकालें। आप कोई महत्वपूर्ण कार्य करने की अगर योजना बना रहे हैं तो आज कर सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो जब आप किसी इंसान के साथ समय बिता रहे हैं और बाहर घूमने जा रहे हैं तो आपके बीच कुछ गलतफहमी हो सकती है। ये दिक्कतें छोटी और मामूली होंगी। आप दोनों के रिश्ते में थोड़ी दरार भी पड़ सकती है। आपके रिश्ते में और परेशानी हो सकती है। करियर में देखें तो आज आपके विदेश के बिजनेस में सक्सेस मिलेगी। आप काम से संबंधित विदेश में किसी को जानते हैं तो उनके साथ आपको लाभ हो सकता है। आपको कोई अवसर मिले तो उसके बारे में सोच विचार जरूर करें। फाइनेंस में देखें तो बिजनेस के लिए आज का दिन अच्छा है। हेल्थ में देखें तो आज आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। सुबह नौ बजे से साढ़े दस बजे के बीच का समय लकी होगा और नीला आपके लिए लकी कलर है।
वृषभ राशि, आप किसी बात को लेकर परेशान हो सकते हैं, टेंशन में ना रहें। आप असुरक्षित महसूस भी कर सकते हैं। आप जिसके साथ अच्छा महसूस करते हैं उनके साथ समय बिता सकते हैं। कोई काम है तो वह जल्द ही पूरा भी हो जाएगा। जीवन में पॉजिटिविटी से काम करें, धैर्य से काम करें, जल्दी सब कुछ ठीक हो जाएगा। लव लाइफ की बात करें तो आपके पार्टनर से आपकी अनबन हो सकती है, जिसके कारण आज आप उदास भी हो सकते हैं। आज आप कुछ वक्त अकेले गुजारना चाहेंगे। आपके पास कोई परेशानी की वजह है तो वह जल्द ही खत्म भी हो जाएगी। आप कुछ समय के लिए अकेला महसूस कर सकते हैं। करियर में देखें तो पॉजिटिविटी से मिलकर काम कर सकते हैं, आपको सक्सेस मिलेगी। फाइनेंस में देखें तो विदेश का आपका बिजनेस अच्छे से रहेगा, आप विदेश में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। हेल्थ में देखें तो आज आपको बेहद सावधान रहने की जरूरत है। सुबह दस बजे से ग्यारह बजे के बीच का समय लकी है और गुलाबी आपके लिए शुभ रंग है। मिथुन राशि, आज आप काफी अच्छा महसूस करेंगे। आपकी सोशल लाइफ अच्छी रहेगी। अपने दोस्तों के साथ आप कहीं घूमने जा सकते हैं। बाहर जाने और मस्ती करने के लिए आज का दिन बड़ा ही अच्छा है। आप किसी बात को लेकर निराश महसूस भी कर सकते हैं, इसके लिए बदलाव की जरूरत है। लव लाइफ की बात करें तो आज आप कोशिश करें कि पार्टनर से कोई बहस ना करें। आज आप अपनी फीलिंग्स को शेयर कर सकते हैं। जितना हो सके इन सब मामलों में खुद को शांत रखने की कोशिश करें। करियर में देखें तो आज आपको विदेश से कोई खुशखबरी मिल सकती है। आपको काम के सिलसिले में विदेश जाने का अवसर भी मिल सकता है। आपके जीवन में इसका फायदा बहुत ही बड़ा होगा। फाइनेंस में देखें तो आपको बिजनेस की यात्रा करनी पड़ सकती है। आपके रिश्ते अच्छे बने रहेंगे। बिजनेस में कुछ लेन देन हो सकता है। हेल्थ में देखें तो आज आपको खुद पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। दोपहर तीन बजे से चार बजे के बीच का समय लकी होगा और पीला आपके लिए लकी कलर है। कर्क राशि, आज आपके सामने कुछ चुनौतियां आ सकती हैं। आप वो काम करना चाहेंगे जो बहुत समय से आपके दिमाग में था। वैसा ही काम करें जैसे आपने योजना बनाई है। आप कुछ ज्यादा व्यस्त हो सकते हैं। कंसंट्रेशन से काम करें। एक बार में एक ही काम करें, नहीं तो गलतियां हो सकती हैं। लव लाइफ की बात करें तो आप और आपके साथी एक दूसरे को और अच्छे से जानने के लिए इच्छुक होंगे। आप दोनों को एहसास होगा कि अपने साथी से इस बारे में खुलकर बात करें। आप दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ सकती हैं। करियर में देखें तो अगर आप विद्यार्थी हैं तो आज विदेश में आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपको विदेश में नौकरी का मौका भी मिल सकता है। फाइनेंस में देखें तो अगर आप बिजनेस में हैं तो आज कोई नई योजना बना सकते हैं। आज का दिन ऐसा काम शुरू करने के लिए ठीक नहीं होगा। हेल्थ में देखें तो आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है। शाम चार बजे से पांच बजे के बीच का समय अच्छा है और ब्राउन आपके लिए शुभ रंग है।
सिंह राशि, आज आप एनर्जाइज्ड और एक्साइटेड फील करेंगे। आप अपने लाभ के लिए काम कर सकते हैं। करियर में ग्रोथ के लिए आपको क्रिएटिविटी से काम करना होगा। आप अपनी प्रतिभा से काम कर पाएंगे। आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है। लव लाइफ की बात करें तो जिन लोगों की शादी हो चुकी है उनकी बेवजह लड़ाई या बहस हो सकती है। आपकी लाइफ में कुछ परेशानियां हो सकती हैं। आज आप खुद को अपने दूसरे व्यक्ति की तरफ अट्रैक्ट भी हो सकते हैं। करियर में देखें तो इस समय आपका काम अच्छा चलता रहेगा, लेकिन अगर आप अपने काम में और अधिक सफलता चाहते हैं तो आपको और मेहनत करनी होगी। फाइनेंस में देखें तो किसी विदेशी कंपनी से आपको पार्टनरशिप में फायदा होगा। विदेशी ग्राहकों के साथ भी बड़ा लेन देन हो सकता है। हेल्थ में देखें तो कोई भी भारी सामान उठाते समय आपको चोट लग सकती है। आज आपको बस सावधान रहने की आवश्यकता है। दोपहर तीन बजे से चार बजे के बीच का समय लकी होगा और गुलाबी आपके लिए लकी कलर है। कन्या राशि, आज आप मनमौजी बन सकते हैं। आप अपने काम से नेगेटिविटी को दूर कर सकते हैं। आपको किसी बात से शिकायत हो सकती है। आप दूसरों के बारे में कम सोचें। आपके आसपास के लोग भी प्रभावित हो सकते हैं। निजी जीवन से जुड़े अहम फैसले आज आप ले सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो अगर आप अकेला महसूस कर रहे हैं तो कोई नया रिश्ता शुरू करने से पहले उसके बारे में अच्छे से सोचें। आप खुद को थोड़ा समय दें और कुछ भी नया करने से पहले उसके बारे में अच्छे से सोचें। करियर में देखें तो आप में से कुछ लोग बाहर जाकर काम करना चाहते हैं। अपने काम से संतुष्ट रहें। कभी-कभी अपने ही देश में रहकर थोड़ा पैसा कमाना अच्छा रहता है। फाइनेंस में देखें तो दूर विदेश में बैठा कोई आदमी आपको फाइनेंशियली हेल्प कर सकता है। हेल्थ में देखें तो सिर दर्द से सावधान रहें, ज्यादा थकावट हो सकती है। आज दोपहर दो बजे से तीन बजे के बीच का समय आपके लिए काफी लकी होगा और बैंगनी आपके लिए शुभ रंग है। तुला राशि, आप खुद को संतुष्ट महसूस कर सकते हैं। आप खुशी और आराम से रह सकते हैं। बैलेंस बनाकर काम करें। आपको शांत रहना चाहिए। चीजें आपके नियंत्रण से बाहर हों तो अपना धैर्य बिल्कुल भी ना खोएं। आपका मूड थोड़ा खराब हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो आपको इस बात का ध्यान रखने की जरूरत है कि कम से कम हमें पार्टनर के साथ अच्छे से रहना चाहिए। वैसे भी चीजें हमेशा एक जैसी नहीं होती हैं। पार्टनर के साथ अच्छे से रह सकते हैं। करियर में देखें तो आप जिस करियर के बारे में सोच रहे हैं उसके बारे में अपने दोस्तों की सलाह लेने में जरा भी ना हिचकिचाएं। वो आपको अच्छी सलाह देंगे। आप इस बात को लेकर अपने दोस्त से सलाह जरूर करें। फाइनेंस में देखें तो विदेश से होने वाले लेन देन या पार्टनरशिप में काम कर सकते हैं। किसी विदेशी पार्टी के साथ बिजनेस कर सकते हैं। काम में बदलाव भी हो सकता है। हेल्थ में देखें तो आज के दिन आपके साथ ही किसी भी तरह का हादसा या अनहोनी होने के संकेत हैं। आज आपका लकी कलर गुलाबी है और दोपहर बारह बजे से तीन बजे के बीच का समय काफी लकी है।
वृश्चिक राशि, आज आप एनर्जेटिक फील करेंगे। आप अपने लक्ष्यों को भी पालेंगे। आपका मन अच्छा होगा। आप क्रिएटिविटी के साथ काम कर सकते हैं। आप में से कुछ लोग अपने ऑफिस में कुछ बदलाव कर सकते हैं। अपने काम और हेल्थ के बीच बैलेंस बनाकर काम करना चाहिए। लव लाइफ में देखें तो आज आप किसी छोटी मोटी यात्रा के लिए बाहर जा सकते हैं। आपको आपका साथी फिर मिल सकता है। आप आनंदित महसूस करेंगे। आज आपके साथी आपको बहुत प्यार देंगे। आप भी बहुत खुश महसूस करेंगे। करियर में अपनी सूझबूझ से आपको बिजनेस में प्रॉब्लम को आसानी से आप हल भी कर लेंगे। आपको कोई नई बिजनेस डील भी मिल सकती है। आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। फाइनेंस में देखें तो आज विदेश से आपको कोई फाइनेंशियल ग्रोथ मिल सकती है। विदेश में इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। आप हेल्थ की बात करें तो आपके साथ कुछ ऐसा घट सकता है जो आपके हित में ना हो। सुबह ग्यारह बजे से बारह बजे के बीच का समय आपके लिए लकी होगा और लाल आपके लिए लकी कलर है। धनु राशि, आज किसी बात को लेकर आप दुखी और निराश हो सकते हैं। आपके काम के सहयोगी आपको ज्यादा मदद आपकी नहीं करेंगे। आपको बस धैर्य रखना चाहिए। आप जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। आप दृढ़ संकल्प के साथ काम कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए लकी होगा। लोगों पर आपका पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा। आप और आपके साथी घर में एंजॉय करेंगे। लव लाइफ की बात करें तो आज आपको इस बात का एहसास होगा कि आप इस वक्त शादी के अलावा किसी रिश्ते की तरफ झुक सकते हैं। किसी भी मामले में कुछ भी शुरू करने से पहले उसके बारे में अच्छे से सोच लें। आप जो कदम उठाने जा रहे हैं वो आपको किसी परेशानी में डाल दे। करियर में देखें तो आज आप अपने परिवार को लेकर किसी करियर एडवाइजर से मिलने की सोचेंगे। आपका निर्णय बहुत ही सही है क्योंकि आप अपनी करियर प्लानिंग आप कर सकते हैं। फाइनेंस में देखें तो जो लोग किसी उद्योग से जुड़े हैं वो किसी व्यक्ति से भी मिल सकते हैं। हेल्थ की बात करें तो आज आपको सावधान रहना चाहिए। शाम साढ़े छह बजे से साढ़े सात बजे के बीच का समय लकी है और लाइट ब्लू आपके लिए लकी कलर है। मकर राशि, आप असहज और बेचैन महसूस करेंगे। कोई आपके काम को प्रभावित करेगा। आप क्रिएटिविटी से काम कर पाएंगे। बुद्धि और कुशलता से काम कर लेंगे। आपको बड़ों से हेल्प मिलेगी। लव लाइफ की बात करें तो अपने साथी पर यकीन करें। आपके साथी आपसे जो बात कहना चाहते हैं उसे सुनें और इमोशनली कनेक्ट रहिए। जब तक आप दोनों एक दूसरे के प्रति सच्चे हैं आपका रिश्ता मजबूत रहेगा। करियर में देखें तो आप किसी सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपका प्रमोशन भी हो सकता है। फाइनेंस में देखें तो आज आपके लिए जमीन खरीदना तथा इसके लिए पैसे जुटाना बिल्कुल मुश्किल नहीं होगा। हेल्थ में देखें तो आज आपको बेहद सावधान रहने की जरूरत है। दोपहर तीन बजे से चार बजे के बीच का समय लकी होगा और लाइट ब्राउन आपके लिए लकी कलर है।
कुंभ राशि, आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। यह समय जल्द ही खत्म हो जाएगा। आप किसी समस्या का समाधान कर सकते हैं। आप किसी पर भरोसा भी कर सकते हैं। लाइफ की प्रॉब्लम्स और सिचुएशंस को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। उतार चढ़ाव हर किसी के जीवन में होते हैं, वे आपके एहसास से पहले ही गुजर जाएंगे। लव लाइफ की बात करें तो अपनी लाइफ में किसी बात को लेकर नाराजगी हो सकती है। आपको इस बात का एहसास हो जाएगा कि पहले की किसी बात के कारण आप किसी से उलझ सकते हैं। आप अपनी इस नाराजगी को दूर कर दीजिए और फिर इस बात का एहसास होगा कि आपकी जिंदगी में प्यार और खुशियां आ सकती हैं। करियर में देखें तो अगर आप फार्मेसी से जुड़े हैं तो शायद आपको विदेश जाने का कोई अवसर मिले। आपने पहले कभी इस अवसर को ठुकरा दिया हो तो ये आपके लिए रोचक होगा। फाइनेंस में तो आज आपको ये जानकर खुशी होगी कि आपके नकदी का स्तर उतना बढ़ गया है। कोई लोन लेने की कोई जरूरत नहीं रहेगी। आज आप थोड़ा बस संभल कर चलें। हेल्थ में देखें तो आज आप ऊर्जा से भरे रहेंगे। आप अच्छा महसूस करेंगे। नीला आपके लिए लकी कलर होगा। शाम चार बजे से छह बजे के बीच का समय अच्छा रहेगा। मीन राशि, आप जीवन में कमी महसूस करेंगे। जीवन में कोई ग्रोथ ना होने के कारण आप निराश और चिंतित महसूस कर सकते हैं। सिचुएशन को उनके हिसाब से चलने दें। अपनी अचीवमेंट्स और उन चीज़ों के बारे में सोचें जिन्हें आपने सक्सेसफुली किया है। अपने टारगेट और कामों को अच्छे से कर सकते हैं। आपको चीज़ों को ठीक करने के लिए चिंता नहीं करनी चाहिए। लव लाइफ की बात करें तो आज आप प्यार के मामले में खुद को थोड़ा मायूस महसूस करेंगे। आज आपको आराम करने की जरूरत है। आपको एहसास होगा जितना ज़्यादा ध्यान आप खुद पर देंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। करियर में देखें तो आज अपनी लाइफ का आनंद लेंगे। आपका झुकाव राजनीति की ओर है और यदि आप कोई चुनाव लड़ते हैं तो अवश्य सफल होंगे। फाइनेंस में देखें तो अगर आप फाइनेंस में काम कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए मददगार साबित होगा। हेल्थ में देखें तो अगर कोई बीमारी है तो आप जल्द ही ठीक हो जाएंगे। सुबह साढ़े नौ बजे से ग्यारह बजे के बीच का समय अच्छा है और बैंगनी आपके लिए लकी कलर है। यह राशिफल चंद्रमा, ग्रह और नक्षत्र की गणना पर आधारित है। अगर आप कुंडली, विवाह, panchang, shubh muhurat, राशिफल आदि से संबंधित या व्यक्तिगत परामर्श लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाए जा रहे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या फिर आज ही डाउनलोड करें Astroyogi app Google Play Store या आई ओ एस स्टोर से और पाएं अपनी समस्याओं का समाधान इंडिया के बेस्ट ज्योतिष आचार्यों से।
Astroyogi पहला एस्ट्रोलॉजर कंसल्टेशन सिर्फ और सिर्फ एक रुपए में। अभी डाउनलोड करें।